हेलो गाईज वेलकम बेक तो माई चैनल इजी मेक कॉंसेप्ट आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं बहुत ही इंपोर्टन्ट इंपोर्टन्ट जो इन्होंने जाहिर किया है कि अनफेर मींस्ट एडॉप्टेड यू एफम एडॉप्टेड बाइड एग्जाम इनिप औ सब्सक्राइब करें तो चलिए हम देख लेते हैं कि अगर अनफेर मींस में कोई स्टूड़न पकड़ा जाए तो उसके खिलाफ क्या क्या एक्शन लिया जा सकता है तो चलिए देर ना करते हैं वीडियो को शुरू करते हैं लेकिन अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजी और बेल आइकन दबा दीजी ताकि आपको रेगिलर नोटिफिकेशन और इंस्टिट्यूट रिलेटेड अपडेट्स जल्द से जल्द मिल सकें तो ऐसा नंबर वन तो ऐसा नंबर वन में टोटल पांच केसी से जिनके खिलाफ यह एनी एक्जाम रिलेवेंट लिटरेचर मतलब अगर एक्जाम रिलेटेड जो सब्जेक्ट आपका है उसके रिलेटेड कोई मटरियल बूक या फेस के सामने कुछ दिखा स्टूडेंट्स के डिवाइस के तो आपको तो आपके खिलाफ यह पनिश्मेंट होगा फिर एक्जाम रिलेटेक्शन हैं डिटेक्शन ऑफ एनी इलेक्ट्रोफोनिक गैजिट्स त्रू केमेरा और फ्रंट फेसिंग केमेरा और स्टूडेंट्स डिवाइस मतलब अगर को इलेक्ट्रोनिक डिवाइस जैसे के मोबाइल टेबलेट अगर आप दूसरा कुछ यूज कर हैं जिसमें आप एक्जाम दे रहे हैं उसके सीवाई अगर कोई डिवाइस यूज कर रहे हो तो डिटेक्शन द्रू वेबकेम और फ्रंट केमेरा फेसिंग और स्टूडेंट्स डिवाइस फॉर एनी अटेम्ट ऑफ एनी टाइप अफ कम्यूनिकेशन विद एनदर पर्सन ड्यूरिंग एक्जामिनेशन अगर आप किसी से इसारों में कुछ सवाल पूछते हुए या कुछ करते हुए दिखे तो इशारो कर वो यूजिंग एनी बोडी पार्ट लाइक आईज हैड एटसेटरा अगर आपने आखों से हातों से या कुछ इसारे करने के ट्राइ किये और वो आपके वेब कैमेरा फ्रंट वेब कैमेरा से दिखातो और अगर आपको छुपाने का ट्राइ कर रहे हो यह सब अगर हो तो आपका पनिश्मेंट क्या है तो समर एग्जम 2020 आपको पता है चल रहे हैं उस दोरान आपको वो एग्जम स्टुड़न्ट को फेल डिकलेर कर सकते हैं सुपरवाइजर लोग देन नेक्स्ट इन डिसेंट बिहेवियर अब्जर त्रू वेब कैम अगर कोई पर्टिक्यूलर मिस बिहेव कर रहे हो स्टुड़न्ट ट्राइड टू कॉंटेक्ट डिरेक्ली और इनडिरेकली ऑफ एनी परसंट इन डा एक्जम टाइमिंग ओके श्टूड़न्ट यूजिंग टीवी जैसा के लोग स्क्रीन मिरेरिंग करके टीवी या सैल फोन्स सिके त्रू इलेक्ट्रिक टेबलेट के त्र इन्होंने clear लिखा है if student is not seated before the device अगर आप camera के सामने नहीं है जब आप exam दे रहे हो तब अगर webcam के सामने नहीं है आप एक भी second के लिए अगर webcam के सामने से गए तो then detection of multiple faces through webcam webcam में आपके सिवाए कोई और चहरा या और कोई person आपके आज बाजु दिखे तो if student is found to be constantly speaking something and the same is observed through the webcam अगर आप कुछ continuously बोल रहे हैं तो if student tries to copy answer or share or discuss question or answer अगर आप किसी के और के साथ answer discuss कर रहे हो तो भी और if student is observed through webcam front के facing camera that he or she possess exam relevant material in any form कोई भी form में अगर आप बूक या कुछ भी या चीट कुछ भी लेकर बैठे हो और वो अगर कैमेरा में दीख जाए तो cancellation of result of all subject अच्छा तो ये बहुत ही अगर आपने एक subject में भी ऐसा किया तो आपको सारे exam जो है उसमें से आपको fail कर दिया जा सकता है पूरे semester के लिए मतलब अगर आप final या का exam दे रहें तो आपको पूरा final semester जो है वो फिट से repeat करना पड़ेगा ऐसा भी वो लोग कर सकते है as a punishment if student is involved in any mass copy case by any means during the exam attempt to copy and paste from any website को दूसरे website से भी आप copy paste नहीं कर सकते copied from another website or deliverability allow the student to copy that is captured through webcam front camera or student's device so उसके लिए आपके खिलाफ क्या action लिया जा सकता है result cancel आपका कर दिया जा सकता है all subject का and declare to appear in all the subjects of summer winter examination to be conducted by the authority और आपको ऐसा भी कहा जा सकता है कि आपको next जो authority जो है GTO की वो next exam जो लेंगे offline mode में उसमें आपको exam देने आना पड़ सकता है then next then next लिखाओ यहां पर if person impersonates as a student and if this is detected during the examination if the student is not appearing in particular examination but who is candidate of other examination अच्छा तो मतलब वो कोई और university का student या दूसरे कुछ college का student आपके साथ बैठा हुआ नहीं होना चाहिए students photo ID अच्छा अगर photo ID में जो आपका photo है और जो आपका photo capture करेंगे वो लोग during the online session अगर match ना हो तो तो उसके उसके कारण आपके खिलब क्या punishment लिया सकता है cancellation of result of all the subject जो उपर था वही के current semester का वो सारे exam के लिए आपको exam cancel कर दे and to appear in the next force summer और winter all the exam to be conducted by the authority अच्छा तो अगले आने वाले चार्ज समर और winter exam में आपको उसके कारण जो है आपको exam देना पड़ेगा next for coming जो है उसमें आपको exam देना पड़ेगा ऐसा लिका है इन्होंने then last if during the examination or afterwards any student is found to have indulged in unfair means than other than specified one two three and five in this table which has been bearing मतलब अगर exam के बाद उन्हें पता चले कि आपने कुछ cheating किये या कुछ तो यू एफेम कमिटी शेल डिसाइड दपेंट तो तब यू एफेम कमिटी अन्फेर मिंस की जो कमिटी डिसाइड की डिसाइड करेगी वह आपके साथ होगा and complexity of involvement of the concerned examining so उसमें उसमें काफी ज्यादा student को ही दिखत होगी so basically all the best for the online exam और यह जो चीजें लिखिए यह सब आप नहीं कीजिए तो बेतर है अच्छे से पढ़िए और फिर अच्छे से एक्जाम दीजिए कोई cheating करने का ट्राइन नहीं मत कीजिए क्योंकि यहां पर आपका camera microphone सब कुछ on है तो आपको problem हो सकता है और अगर आपको यह वीडियो लगा तो इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए और अगर आपने अभी तक में चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको रेगिलर नूटिफिकेशन और रहें थेंक यू सो मच